आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, when temperature of a coin is raised by 75 degree Celsius, the coin's diameter increase by 2.3 into ten to the power minus five meters. Okay, तो हमें क्या दे रखा है? हमें दे रखा है टेम्परेचर का राइज, यानी कि डेल्टा टी की वैल्यू हमें दे रखी है 75 डिग्री सेल्सियस। ओके, और क्या दे रखा है? Coin's diameter is increased by, यानी कि change in diameter is this 2.3 into 10 to the power minus 5 meters. If the original diameter of the coin is this, original diameter हमें दे रखा है 1.8 to 10 to the power minus 2 meters. हमें बताना है find the coefficient of linear expansion. अब देखो क्वेश्चन ने हमसे पूछा भले ही linear expansion है, पर क्वेश्चन को देख के हमें क्या लगेगा कि यार डायमीटर में इंक्रीज हो रहा है। डायमीटर में इंक्रीज कब होता है? जब एरिया में इंक्रीज होता है। तो अगर हम इसमें एरियल एक्सपेंशन लगाने चलेंगे तो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा complicate, plus beta delta T. ठीक है, अगर हमने ये लगाया तो हमारा जो क्वेश्चन है वो हो जाएगा कॉम्प्लिकेट। ठीक है, एक्चुअली मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं है इसको यहाँ तक लेकर जाने की, हम इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। देखो डायमीटर क्या है, डायमीटर जो है ये linear expansion है। देखो डायमीटर यहाँ से थोड़ा लंबा हो गया, राइट। तो ये जो एक्सपेंशन है ये तो एक लाइन में दिख रही है ना हमें, ये linear expansion है। और हमें पता है कि linear expansion जो है वो कुछ ऐसा होता है, बेसिकली ये दोनों फिर प्रोपोर्शनल हुए ना। तो अगर हम सिर्फ डायमीटर की ही चेंज को देख रहे हैं तो डायरेक्टली उसमें अल्फा की मदद से फॉर्मूला लगा सकते हैं। ओके, और अपना आंसर भी करेक्ट आएगा। तो ध्यान रखना यहाँ तक जाने की जरूरत नहीं, एरियल एक्सपेंशन मत सोचना इस क्वेश्चन के लिए। हमें क्या यूज़ करना है, हमें linear expansion यूज़ करना है, जहाँ पे हमें पता है L dash is equal to L one plus alpha delta T. ठीक है, इसमें ये एल डैश बेसिकली क्या लिखा है, L plus L alpha delta T. तो एल तो ओरिजिनल हो गया, और ये क्या है, एल में कोई चेंज आ रहा है ना, मतलब एल में तुम ऐड कर रहे हो तभी एल बढ़ेगा, तो ये है तुम्हारा चेंज इन एल। तो बेसिकली हमें चेंज इन डायमीटर दे रखा है डेल्टा डी, इसकी वैल्यू दे रखी है। तो ये, ये कितना होगा, ये होगा alpha delta T into D, right. देखो यहाँ एल था ओरिजिनल, यहाँ पे ओरिजिनल मल्टीप्लाई किया, alpha delta T alpha delta T. ठीक है, तो हमें अल्फा निकालना है, तो वो क्या हो गया, वो हो गया delta T by delta D by delta T into D. अब तो क्वेश्चन में सिर्फ कैलकुलेशन बचा है, काम खत्म। तो डेल्टा डी की वैल्यू पुट करते हैं, ये दे रखिए 2.3 into ten to the power minus five upon one point eight, sorry हाँ ठीक है ठीक है, मैं पहले डायमीटर लिख देता हूँ, one point eight into ten to the power minus two, और फिर डायम, फिर लिख देते हैं डेल्टा टी। तो डेल्टा टी कितना है, 75। ठीक है, बस थोड़ा सा बचा क्वेश्चन खत्म हो गया almost. Alpha is equal to Two point three into ten to the power minus three by one point eight into ten to the one point eight two seventy five. और अगर इसको कैलकुलेट किया जाए तो हमें वैल्यू मिल जाती है nearly zero point zero one seven zero three into ten to the power minus three. तो इसको अगर थोड़ा सही से लिखा जाए तो this is one point seven into ten to the power minus five, और यूनिट क्या जाती है पर डिग्री सेल्सियस, पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो हमें आंसर कुछ ऐसा मिल गया वन पॉइंट सेवन। अब आंसर देख लेते हैं, इसमें से कौन सा, ये तो नहीं है, ये है, ये देखो अपना आंसर हो गया पी, बाकी ऑप्शंस नहीं देखने। ओके, आई होप सबको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।